बच्चों, मैं हूँ अलका और आप सुन रहे हैं आज की कहानी। आज की कहानी का नाम है सुनहरा हिरन। बहुत पुरानी बात है, एक जंगल था। उस जंगल में एक नदी बहती थी। जंगल के सभी जानवर उस नदी पर पानी पीने आते थे। इसी जंगल में हिरनों का एक झुंड रहता था। हिरनों के झुंड का सरदार एक सुनहरा हिरन था। उसकी पत्नी भी सुनहरे रंग की थी और उनका एक छोटा बच्चा था, वह भी सुनहरे रंग का था। दल के सभी हिरन सुनहरे हिरन की बात मानते थे। एक दिन की बात है, राजा अपने कुछ सैनिकों के साथ उस जंगल में शिकार खेलने आया। शिकार ढूंढते ढूंढते राजा को दोपहर हो चुकी थी, लेकिन अभी तक कोई शिकार हाथ नहीं लगा था। राजा का धूप और प्यास से बुरा हाल हो रहा था। राजा ने अपने एक सिपाही से कहा, हम यहीं इस पेड़ के नीचे रुकेंगे, तुम जाकर पता करो कि नदी कितनी दूर है। जो हुक्म महाराज, कहकर सिपाही नदी की खोज में चल पड़ा। कुछ देर बाद उसने आकर बताया, महाराज, नदी यहाँ से अधिक दूर नहीं है, हम जल्द ही वहाँ पहुँच जाएँगे। राजा ने चलने को कहा। सभी जल्दी जल्दी नदी की तरफ़ चल पड़े। नदी पर पहुँचने के बाद सभी ने ठंडे पानी से अपनी प्यास बुझाई। अचानक वहाँ उन्हें कुछ आहट सुनाई दी। राजा और सभी सिपाही जल्दी से पेड़ों के पीछे छिप गए। सबने पेड़ों के पीछे से देखा कि हिरनों का एक झुंड नदी की तरफ़ आ रहा है। यह देखकर उनको लगा कि ये आहट उन्हीं हिरनों की थी। उन हिरनों के झुंड में एक सुनहरा हिरन झुंड के आगे आगे चल रहा था। शायद वह हिरनों का सरदार है, राजा ने सोचा। राजा ने अपने सिपाहियों को सुनहरे हिरन को पकड़ने के लिए इशारा किया। सुनहरे हिरन ने पेड़ों के पीछे छिपे हुए राजा के सैनिकों को देख लिया था। उसने तुरंत अपने साथियों को इशारा कर दिया। सभी हिरन भाग खड़े हुए, लेकिन ये क्या? सरदार का छोटा बच्चा सिपाहियों के द्वारा फेंके गए जाल पर फंस गया।
पर आश्चर्य, राजा ने अपने जीवन का सबसे हैरान कर देने वाला दृश्य देखा। उस छोटे बच्चे की पुकार सुनकर सभी हिरन वापस वहीं आ गए। वे जाल में फंसे उस बच्चे के चारों ओर घेरा बनाकर खड़े हो गए। मानो अपनी मूक भाषा से कह रहे हो, हम जान देकर भी इस बच्चे को बचाएँगे। जानवरों में ऐसा संगठन राजा ने इससे पहले कभी नहीं देखा था। राजा ने उनकी आँखों में छिपे दर्द को देखा। उसने तुरंत सुनहरे हिरण के बच्चे को जाल से आज़ाद कर दिया। जाल से आज़ाद होते ही वह अपनी माँ के साथ जंगल की तरफ़ भाग गया। बाकी हिरन भी पीछे पीछे भाग चले। राजा अपने सिपाहियों के साथ उदास मन से राजमहल लौट आया। दूसरे दिन राजा ने पूरे राज्य में शिकार पर पूरी तरह रोक लगा दी। अब राजा खुश था। शायद उसने जानवरों की मूक भाषा का मतलब जो समझ लिया था। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि जीव जंतुओं से भी प्यार, करुणा, सहयोग तथा एकता का पाठ सीखा जा सकता है। शुभ रात्रि।